बारतिया न्यूज में आपका स्वागत हैं, मैं हूँ शिखा, आएए देख लेते हैं आज की खास खबर सोशल मीडिया पर यूटी के अश्लिल कपड़ों के वाइरल वीडियो पर बोले मंत्री केलाश्वी जिवरगी कहां ऐसे लोगों का समाज में करना चाहिए बहिशकार सोशल मीडिया पर एक यूटी के अश्लिल कपड़ों के वीडियो वाइरल होने पर मंत्री केलाश्वी जिवरगी ने कहा यह मामला मेरे भी संग्यान में आया है जिसके खिलाब कुछ मेला संगठन पुलिस कमिशनर को इस संबंद में ग्यापन देगी इंदोर सांस्कृतिक विरासत का शहर है जिसमें इस तरह की अभदलता नहीं होना चाहिए साथ ही उन्होंने कहा कि हमारा देश एक स्वतंत देश है जिसमें सभी को पहनने खाने और पीने की छूट है लेकिन यह फंडामेंटल राइस का दूर्पयोग है इसलिए इसमें प्रशासन को कारवाई करना चाहिए और समाज के इसे लोगों का बैश्कार करना चाहिए मेरे पास भी अभी शिकायत आई है इंदोर के कुछ महिला संगठन आज सकरीता के साथ कमिशनर साथ को पुलिस कमिशनर को ग्यापन देने वाले हैं और मुझे लगता है कि इंदोर एक सांस्कृतिक शहर है यहाँ इस प्रकार के अबद्रता नहीं होना चाहिए यह बात सही है कि हमारे भारत के सविधान में लोगों को रहने की खाने की पीने की छूट है पर ऐसी छूट जो दूसरे समाज को प्रभावित कर सके मैं समझता हूँ कि यह दुरूपी हो गए फंडामेंटल राइट्स का और इसलिए इसके उपर प्रशाशन को भी जागरुकता से काम करना चाहिए और समाज में भी ऐसे लोगों का भेशकार होना चाहिए वहीं इंदोर पुलिस का कहना है कि एक लड़की का अश्टिल वीडियो वाइरल होने की जानकारी लगी है साथी कुछ हिंदू संगठोनों ने भी क्यापन दिया है और कारवाई की मांग की है पुलिस पुरे मामले की जाच कर रही है वहीं उस लड़की के घर का भी पता लगा रही है उसके बाद उस पर करवाई करनी की बात कही हाँ कुछ संग्ठोनों के दोरा ये ग्यापन दिया गया है कि कोई एक यूती है जो मेगू चौपाटी और चपन दुकान के आसपास असलीलता फैला रही है ऐसी एक हटा संग्यान में आई हूई है जिसको संग्यान में लिया गया है और जल्दी उसकी पतरसी की जाएगी कुछ और सोसल मीडिया में भी उसके वीडियो चल रहे हैं जिसके दोरा बताया गया है कि वो जो यूती है वो दुवाई की रहने वाली है और यही कोशिस रहेगी कि इन दोर सहर की संसीति के बार में लोगा अच्छान है और ऐसी कोई भी हरकत होती है तो उसके बैदाने कारवाई है नहीं पतारसी की ज हिवास है और अन्य थाना च्छेत पर भी उसके दोरा ऐसी हरकत की गई है और जल्दी पूस्ताज की जाएगी महीं लड़की का अच्छिल वीडियो वाइरल होने के बाद लड़की ने एक वीडियो बना कर सोशल मीडिया पर वाइरल किया जिसमें वह बोलती नजर आ रही है कि मानती हूं कि वह नार्मल नहीं थी पर इसे कपड़े तो बहुत सी लड़किया ऐसे पहनती है तो में ने क तो चैनल ओपर तो आई ही जाऊंगी, एक वीक तक आती रहोंगी, इससे ट्रेडिंग बनी रहेगी, पार्ती निउस के लिए दीबक छाबडा की रिपोर्ड, मैं मानती हूँ कि वो नॉर्मल नहीं थे, बट ऐसे ही कपड़े मोस्ती लेड़ किया पहनती है, वो मैंने कुछ एक्स्ट्रा नहीं किया है, मैं दिखने में ऐसे लगती हूँ तो मैंने वो वीडियो लाइक अपलोड कर दिया, नॉर्मली रियक्शन का, मैं न्यूज मैं इसलिए आ रही हूँ क्योंकि लोगों को व्यूज की जरूरत है, वो मुझे लगता भी और कम से कम 100-200 चैनल पर और रहूंगी यभी, वन बीग तक आती रहूंगी, ऐसे ही ट्रेंडिंग बनी रहूंगी, मुझे इससे कोई इशू नहीं है, आप मैंसे जिसका भी कोई फैमिली मेंबर या जो भी लगता है या किसी ने पुलिस कम्प्लेंड किये, तो प्लीस उन्हें मेरा एड्रिस बता दे, वो मुझे से आके मिल सकते हैं, डारेक्ली फेस टू फेस, मैं 78 में रहती हूं विजय नगर, आपके गाउं शहर, प्रदीश और देश की चुनिंदा दिल्चस्प खबरों को पाने के लिए सब्सक्राइब करें, भारतिया न्यूस चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूले, खबरे पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें,